तो दोस्तों आप सभी लोगों का एक बार फिर से स्वागत करता हूं पोर्टल लाइफ टेक यूट्यूब चैनल में। और इस वीडियोस में हम बात करने वाले हैं kfc big bash league T twenty का एक और मैच के बारे में जो कि Brisbane Heat versus Sydney Sixers के बीच में होने वाला है, ठीक है। और इसमें जो कि हम फैंटेसी टीम कैसे बनाएंगे और दोनों टीम में आ, कौन से प्लेयर जो कि बढ़िया खेलने वाले हैं और बॉलर्स किस बॉलर्स को अपनी टीम में पिक करना है और ड्रॉप किसको कहाँ पे करना है, तो ये सारा कुछ हम जानने वाले हैं। बेस्ट कैप्टन वाइस कैप्टन कौन हो सकता है, रिसेंटली जैसे हमने विन किया है तो उसी प्रकार से आपको जैकपॉट मैच के हिसाब से जैकपॉट टीम आपको मिल जाएंगी, ठीक है। Telegram पर लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगा, तो ज्वाइन कर लीजिए। अगर ज्वाइन नहीं होता, कोई प्रॉब्लम आती है तो आप कमेंट्स कर दीजिए, मैं आपको वहाँ पे प्रॉब्लम सॉल्व कर दूंगा, ठीक है। चलिए मैच के बारे में बात कर लेते हैं। तो फिलहाल मैच जो कि यहाँ पे होने वाला है चार जनवरी को एक बज के पैंतालीस मिनट पर जो कि स्टार्ट होगा। आपको Telegram पर एक बज के दस या एक बज के पच्चीस मिनट या तो बीस मिनट पर टीम मिल जाएगी फाइनल वाले, अगर कुछ चेंजमेंट नहीं होता है तो। और वहीं अगर पिच रिपोर्ट की बात करें और ग्राउंड, तो फिलहाल देखिए आप यहाँ पे देख ही सकते हैं केरला ओरल और क्वींसलैंड ऑस्ट्रेलिया में जो कि फिलहाल मैच होने वाला है। और पिच रिपोर्ट की अगर बात करें तो यहाँ पे जो फर्स्ट इनिंग बैटिंग करती है टीम, तो वहाँ पे स्कोर की बात करते हैं तो वन सेवेंटी थ्री स्कोर रहता है। और जो फर्स्ट पहले बैटिंग करती है जो टीम, तो उसके चांसेस ज़्यादा होते हैं। सेवेंटी थ्री परसेंट इस पिच में जो पहले बैटिंग कर लेती है टीम, तो उसके चांसेस काफ़ी बढ़िया हो जाते हैं। यानी कि आप समझ सकते हैं कि यहाँ पे दोनों यानी कि बैट्समैन और बॉलर्स दोनों ही बढ़िया कर सकते हैं, और तो दोनों को हम पिक करेंगे। और किसको रखना रहेगा सही, बॉलर्स ज़्यादा या तो बैट्समैन ज़्यादा या तो ऑलराउंडर ज़्यादा, तो सारा कुछ जान लेते हैं। और उससे पहले जो कि यहाँ पे हम थोड़ा सा जानते हैं प्लेइंग इलेवन के बारे में, और फिलहाल जो कि पिच रिपोर्ट के बारे में तो जान लिया, वेदर रिपोर्ट जानते हैं। तो वेदर रिपोर्ट तो काफ़ी बढ़िया रहेगी और यहाँ पे थोड़ा सा बारिश की कोई संभावना नहीं दिख रही कि बारिश कोई होगी। और मैच जहाँ तक मुझे लग रहा है कि डिले नहीं होगा, ठीक है, लेट भी नहीं होगा। और पिच रिपोर्ट एक नंबर चक्का चक्का है भाई। प्लेइंग इलेवन जान लेते हैं यहाँ पे ब्रिस्बेन हेड की जो कि पॉसिबल हो सकती है playing eleven, Chris Lynn, Jamie Pearson, Ben Duckett, Sam Heazlett, Max Bryant और यहाँ बरियंट और Hector Bartlett, James Bazley, Mark Sheshi, Matthew और कुन मैन, मुजीबुर रहमान, लियम गुथेर, ठीक है, जो कि ये प्लेइंग इलेवन रहेगी ब्रिस्बेन हीट की। सिडनी सिक्सर्स की अगर बात करें तो फिलहाल Josh Philippe and James Vince, Daniel Hughes, Moises Henriques, Jordan Six, Daniel Christian, Sean Abbott, Hayden Kerr, Shadab Khan, Dane Ben Dwarshuis, Steve Coffey. तो ये फिलहाल जो कि प्लेइंग इलेवन रहेगी सिडनी सिक्सर्स की। और फिलहाल इसके बाद यहाँ पे थोड़ा सा अगर हेड टू हेड की तरफ नजर डालें तो यहाँ पे देख सकते हैं आप भाई, यहाँ पे अभी तक फिलहाल हेड टू हेड में जो कि यहाँ पे देखते हैं तो आमने सामने में जो कि है जो कि फिलहाल अभी तक तीन ही मैच जीती है सिडनी सिक्सर्स, काफ़ी ज़्यादा मैच, ठीक है, काफ़ी ज़्यादा का यहाँ पे फिलहाल चांस है। यहाँ पे देख सकते हैं पंद्रह मैच जो कि खेले गए हैं फिलहाल अभी दो टीम, दोनों टीमों के बीच में, जो कि ब्रिस्बेन हीट तीन ही मैच को वन करे और सिडनी सिक्सर भाई ग्यारह मैच। तो आप समझ सकते हैं कि आपको किधर जाना है, सिडनी सिक्सर की तरफ, प्लेयर की तरफ, और बढ़िया आपकी टीम क्रिएट हो जाएगी। वो फिलहाल मैं आपको बता ही नहीं दूंगा, कोई दिक्कत की बात नहीं। और यहाँ बैट्समैन की अगर बात करें कि किसको हम पिक कर सकते हैं, Chris Lynn, Sam Heazlett, James Vince, ठीक है। और फिलहाल यहाँ पे जो कि मैं आपको बताने वाला हूँ, क्रिस लिन, यहाँ पे क्रिस लिन के बारे में अगर देखते हैं तो रिसेंटली आपने देखा कुछ खास हो नहीं रहा, बट यहाँ पे टॉप ऑर्डर पे बैटिंग करने वाला बंदा रहेगा और फिलहाल इस मैच में 40 प्लस रन मारने वाला है, आप चाहे लिख करके रख लीजिए। सैम हेजलेट से हम कुछ ज़्यादा उम्मीद कर नहीं सकते, बट टीम में रखने लायक बंदा रहेगा। जेम्स वाइन से वहीं एक बार फिर से 20-25 रन अगर आप हेड टू हेड में रखते हैं तो बढ़िया आपको पॉइंट्स दे करके जाएगा। और फिलहाल यहाँ पे सेन अबाउट, ठीक है, सेन अबाउट अभी फिलहाल आपको ऑलराउंडर की श्रेणी में मिल जाएगा बंदा, क्योंकि रिसेंटली आपने देखा था काफ़ी बढ़िया रन मारे और फिलहाल विकेट निकाली। और मैं आपको बता दूँ सेन अबाउट एक हिसाब से ऑलराउंडर ही है। आप सेन अबाउट के ऊपर जो कि कैप्टन वाइस कैप्टन का रिस्क ले सकते हैं, वाइस कैप्टन तो कंफर्म रहेगा, कैप्टन का भी रिस्क ले सकते हैं आप। कैसे, तो फिलहाल मैं आपको बताऊंगा कि अगर यहाँ पे जैसे कि यहाँ पे मैं आपको बता देता हूँ, जैसे कि आपने यहाँ पे प्लेइंग इलेवन देखी, ठीक है, और जो कि सिडनी सिक्सर्स से ज़्यादा चांसेस हैं, बट यहाँ ये मैच मुझे जहाँ तक लग रहा है भाई फिलहाल फिर से सिडनी सिक्सर्स ही जीतने वाली, क्योंकि यहाँ पे सेन अबाउट मौजूद रहेगा ऑलराउंडर के तौर पे। आप यहाँ पे देख सकते हैं छठवें या सातवें नंबर पर बैटिंग ऑर्डर लगेगा सेन अबाउट का। और ये कब हो सकता है तो फिलहाल मैं आपको बता दूं, जब ये निश्चित होगा बैटिंग जो कि तभी मिल सकती है सेन अबाउट को, जब पहले अगर ब्रिस्बेन हेट बैटिंग कर लेती है, ये वाली टीम कर लेती है और अच्छा खासा स्कोर, यानी कि समझ लीजिए कि 170 तो यहाँ पे कंफर्म है कि 170 73 रन, तो फिलहाल 170 73 रन बनाने में सेन अबाउट तक बैटिंग जरूर आएगी, क्योंकि जोश फिलिप अगर फॉर्म में चलते हैं तो हो सकता है कुछ, नहीं तो जेम्स वेंस नहीं चल रहा है, डेनियल लगेस नहीं, मोइसेस हेनरिक कुछ कर सकते हैं, जॉर्डन सिल्क भी कुछ नहीं और डेनियल क्रिश्चियन भी कुछ नहीं। डेनियल क्रिश्चियन से पहले सेन अबाउट बैटिंग करने आ जाएगा, तो आप कैप्टन कर दीजिएगा, नहीं तो वाइस कैप्टन तो कन्फर्म रहेगा, ठीक है। जहाँ तक बैटिंग की बात कर रहे हैं, नहीं फिलहाल यहाँ पे देखते हैं मार्क स्ट्रेची, तो बढ़िया भाई बॉलिंग कराते नजर आ रहा है, हर मैच में विकेट निकाला, यहाँ पर भी आप एक प्लस विकेट यानी कि एक या दो विकेट चटका सकता है। और यहाँ पे फिलहाल एक्सर बैरल की बात करें तो फिलहाल काफ़ी बढ़िया अभी तक मैच में किया है, चार चार विकेट चटकाई हैं लास्ट गेम में देखते हैं। तो फिलहाल आप यहाँ पे कैप्टन वाइस कैप्टन का बार्लेट के ऊपर भी रिस्क ले सकते हैं। और एक हिसाब से मुझे जहाँ तक लग रहा है कि बार्लेट में अगर बार्लेट कुछ करेगा, ठीक है, अगर बार्लेट कुछ करता है तभी यहाँ पे सेन अबाउट का नंबर आएगा बैटिंग के लिए, यहाँ पे देख सकते हैं, क्योंकि भाई एक्सवायर बार्लेट भी बढ़िया बॉलिंग करा रहा भाई, समझ रहे हैं आप, चार चार विकेट चटका रहा है। तो फिलहाल कब और कहाँ पे हेड टू हेड या जीएल पे कैप्टन बनाएंगे तो ये सारा कुछ मैं आपको बता रहा हूँ, दिक्कत ना लीजिए आप, बिल्कुल टीम बढ़िया बनेगी आपकी। और टॉप ऑलराउंडर की अगर बात करें तो मोइस हेनरिक अभी तक फिलहाल ऑलराउंडर तो है ही, बट यहाँ पे बॉलिंग नहीं कराता, बैटिंग करेगा। और फिलहाल ओपनर भी आ सकता है इस मैच में, नहीं तो यहाँ पे तीसरे चौथे नंबर पर बैटिंग कंफर्म रहेगी। डेन की क्रिश्चियन की बात करें, डेन क्रिश्चियन फिलहाल कुछ खास है नहीं, बॉलिंग कराएगा तीन से चार ओवर। अब बैटिंग ऑर्डर थोड़ा सा लो रहेगा, ठीक है, मुझे जहाँ लग रहा है सेन अबाउट के बाद ही बैटिंग करने आ सकता है, ऐसा मुझे लग रहा है पाँचवें छठवें नंबर पर। तो फिलहाल बॉलिंग एक्सेप्ट कर सकते हैं और उम्मीद भी कर सकते हैं यहाँ पे कुछ कर सकता है। और मोइसेस हेनरिक से तो थोड़ा सा मुझे लग रहा है कि नहीं चलने वाला इस मैच में, क्योंकि सामने भाई बहुत अच्छे अच्छे बॉलर्स मौजूद रहेंगे। और थोड़ा अगर fantasy tips की बात करें तो आप यहाँ पे देखेंगे जोश फिलिप को, ठीक है, जोश फिलिप्स अभी तक फिलहाल अच्छे खासे रन मारे हैं, तो इस मैच में आप रिस्क लें, क्योंकि यहाँ पे बहुत कम लोग जोश फिलिप के साथ जाने वाले हैं, क्योंकि आपने तीन चार मैचेस में देखे जोश फिलिप का फॉर्म जो कि पिछले मैचों की तरह नहीं था। और उसी के बाद अगर यहाँ पे बैट्समैन बढ़िया कर सकते हैं, ठीक है, इस पिच में, क्योंकि पिच बढ़िया रहेगी। और कैप्टन अगर बात करें तो मोइस हेनरिक सेन अबाउट में आप किसी एक को रख सकते हैं, और वाइस कैप्टन एक्सेस बार्लेट जोश फिलिप। और कब कहाँ रखना है तो मैं आपको बता दूँ, कॉम्बिनेशन भी आप कर सकते हैं कब करना होगा। तो फिलहाल <clears throat> जैसे कि आपने सेन अबाउट को कैप्टन बना दिया, ठीक है। सेन अबाउट को कैप्टन बनाने के बाद आप वाइस कैप्टन एक्स एक्सर बार्लेट को बना सकते हैं। दोनों ही बॉलर्स पड़ जाएंगे। अगर बैटिंग सेन अबाउट को नहीं मिलती तो फिलहाल दोनों बॉलर रहेंगे, दोनों बॉलर अपनी टीम से बहुत बढ़िया विकेट चटकाने वाले हैं, आप ध्यान रखें। और मॉइस हेनरिक्स, जॉश फिलिप, इनको भी आप कैप्टन वाइस कैप्टन का कॉम्बिनेशन कर सकते हैं। और अगर जीएल आप खेलते हैं तो सेन अबाउट एक्सर बार्लेट के साथ जाएँ, अगर हेड टू हेड खेलते हैं तो जोश फिलिप मॉइस हेनरिक के साथ जाएँ, क्योंकि मैं आपको बता दूँ, ठीक है, हेड टू हेड में जॉश फिलिप को बहुत कम लोग बनाएंगे, तीन चार लोग होते हैं हेड टू हेड में, या तो आप एक से खेलते हैं तो वो बहुत कम चांसेस होते हैं कि जोश फिलिप को किसने बनाया किसने नहीं बनाया। और अगर जीएल पे बना तो जीएल पे सभी लोग बना के, अगर सीन अबाउट और एक्सवार बार्लेट का कॉम्बिनेशन बढ़िया रहेगा तो आप एक बार करके जाएं। और क्रिस लिन के ऊपर भी आप यहाँ पर रिस्क जरूर लें अगर एक से अधिक टीम में खेलते हैं। क्रिस लिन भी बहुत बढ़िया करने वाला जितना आप सोच नहीं सकते, ठीक है। और थोड़ा सा अगर की पॉइंट्स की बात करें तो क्रिस लिन मेरे हिसाब से भाई चालीस प्लस रन मारने वाला है। जेमी पर्सन से हम कुछ उम्मीद नहीं कर सकते। बेन डकेट के हिसाब से आपने देखा सारे मैचेस में, ठीक है, कुछ खास हो नहीं पा रहा, बट इस मैच में थोड़ा सा थोड़ा सा प्लस करिए, यहाँ पे तीस रन कंफर्म है। सेम हैजलेट की बात करें तो अच्छी खासी बैटिंग है, सेम हैजलेट को भी हम पिक कर सकते हैं अपनी टीम में। और मैक्स बरियन को तो हम माइनस करेंगे, बॉलर्स जो है बार्लेट तो फिर हम पिक करेंगे। जेम्स बेजली बॉलिंग कराएगा विकेट निकालेगा, मार्क स्टेसी बॉलिंग कराएगा विकेट निकालेगा, ठीक है, तो इसको भी आप रख लीजिए। मुजीबुर रहमान को हम बिल्कुल नहीं रखने वाले, मैथ्यू कुनम को हम नहीं रखने वाले। लियम गुथेर की तरफ हम थोड़ा सा ध्यान दे सकते हैं, बट जीएल में, ठीक है, जीएल या हेड टू हेड दोनों में दे सकते हैं। और अगर दो से अधिक टीम बनाते हैं। और सिडनी से अगर बात करें, जोश फिलिप्स हमारी टीम में मौजूद रहेगा क्योंकि यहाँ पर रन मारने वाला बंदा इस मैच में मोइस हेनरिक्स रहेंगे। और डेनियल क्रिश्चियन का सोचेंगे, सेन अबाउट हेडन केयर, ठीक है, शादाब खान के ऊपर बहुत कम लोग जाएंगे तो आप पिक कर लीजिएगा। बॉलिंग करा सकता है मगर बॉलिंग के भी चांसेस बहुत कम लग रहे हैं। एक टीम में आप ले लीजिएगा, जहाँ तक मुझे लग रहा है हेड टू हेड में ले। और क्या क्योंकि यहाँ पे दो से तीन बार कराएगा, विकेट जहाँ तक नहीं लग रहा है मुझे मिलेगी, तो फिलहाल माइनस कर दीजिए, ड्रॉप कर दीजिए शादाब खान को। और उसके बाद ब्रांड हॉर्सिस को रख लीजिए, ठीक है, तो ये कोई हमारी टीम हो जाएगी। और फिलहाल इस प्रकार से आ, मैं आपको बताया हूँ, अगर आप टीम बनाते हैं तो बढ़िया है, अगर आप नहीं समझ पाए तो फिलहाल आप Telegram ज्वाइन कर लीजिए, वहाँ पे फाइनल टीम आपको अपडेट सारा कुछ मैं दे ही देता हूँ। और बाकी मैं आपको आपको टीम दिखा देता हूँ, जो कि गाइस हमारी ये टीम मैं आपको दिखा रहा हूँ फिलहाल अभी, जो कि अगर कुछ चेंजमेंट नहीं होता तो हमारी फाइनल टीम जो कि यही रहेगी, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं जीएल वाली, ग्रैंड लीग वाली। और हेड टू हेड में आपको बताया मैंने, जोश फिलिप को आप कैप्टन बना सकते हैं, मोहित हेनरिक जो कि बैटिंग की श्रेणी में आ सकता है, मोहित हेनरिक को आप बना सकते हैं वाइस कैप्टन। और डकेट भी बढ़िया फॉर्म में चल रहा है, बेन डकेट, तो आप रिस्क ले सकते हैं, ठीक है। बट मेरे हिसाब से जीएल के लिए सब सबसे बेस्ट टीम यही होने वाली है, जो कि आप खुद देखेंगे, ठीक है। ये दोनों बंदे काफ़ी बढ़िया कुछ करने वाले हैं, जैसे कि देख रहे हैं सेन अबाउट ऑलराउंडर की श्रेणी में आ चुका है, ठीक है। तो गाइस ये टीम आप अप्लाई करें अपनी टीम के साथ, बहुत बढ़िया, आप अच्छा खासा पैसा विन करेंगे, जैसे कि हम रोज़ कमाते हैं। Telegram आप ज्वाइन कर लें, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगी। और वीडियोस अच्छी लगी हो तो लाइक करें, चैनल पर नए सब्सक्राइब करके ऑल का ऑप्शन जरूर दबा दें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।